चलो भक्ति पथ पर मन सज्जनों तुम, तभी Shri हरि पा सकोगे वही तुम। सभी छोड़ जो नापसंद लोक मत को, करो वो सदा मान्य हो लोक मन को।
नमस्कार, MIT World Peace University के Vishwashanti Darshan चैनल पर आप सभी का फिर एक बार स्वागत। पिछले रविवार को हमने Mann Ke Shloka Shri समर्थ रामदास जी ने लिखे हुए श्लोकों के ऊपर मैंने निरूपण किया। आज भी ऐसे ही कई युवा मित्र यहाँ पे उपस्थित है जिनके साथ मैं Mann Ke Shloka का दूसरा श्लोक है उस पर निरूपण करूँगा। देखिए, इस चैनल का एक खास बात ऐसी है कि यहाँ पर पॉजिटिव विचारों को पेश किया जाता है, ताकि ब्रेकिंग न्यूज़ ब्रेकिंग न्यूज़ करके जो गड़बड़ चलती है बाकी सभी चैनलों पर, कहीं पे तो ऐसा स्थान चाहिए जहाँ पे मन को शांति मिल जाएगी, और वो शांति का स्थान है वर्ल्ड पीस यूनिवर्सिटी से तैयार हुआ प्राध्यापक डॉक्टर विश्वनाथ कराड़ जी की प्रेरणा से शुरू हुआ ये चैनल, जिसका नाम है Vishwashanti Darshan. ज़रूर सब्सक्राइब किएगा तो जैसे ही नया प्रोग्राम आएगा आपको पता चल जाएगा। तो मैं शुरू करता हूँ आज के दूसरे श्लोक का निरूपण मेरे युवा दोस्तों के साथ में। Hi, hello everyone, hello everyone. जो पहला एपिसोड हुआ हमारा, उसमें हमने जो श्लोक लिया था वो श्लोक था पहला श्लोक, उसका टोटल 205 श्लोक है, केवल मन के बारे में, इसलिए मराठी में उसे Manache Shloka ऐसा कहा है, मैं उसको Mann Ke Shloka कह रहा हूँ। वो था गणाधीश जो ईश सारे गुणों का, मूलारंभ आरंभ जो निर्गुणों का, नमो मूल चत्वारि पद शारदा का, चले पंथ अनंत उस राम जी का। प्रभु रामचंद्र के भक्त है समर्थ रामदास जी, इसलिए कह रहे हैं कि चलो पंथ अनंत उस राम जी का। उसमें नमो मूल चत्वारि पद शारदा का, सरस्वती को नमन किया है, गणाधीश करके गणपति को नमन किया है। अब दूसरा श्लोक जो है उसको हम कवरिंग श्लोक कह सकते हैं, जो पहला पिछले एपिसोड में किया हुआ। अब ये जो श्लोक है वो ऐसा है, चलो भक्ति पथ पर मन सज्जनो तुम, तभी Shri हरि पा सकोगे वही तुम, सभी छोड़ जो नापसंद लोक मत को, करो वो सदा मान्य हो लोक मन को। क्या कहते हैं पहली लाइन कह रही है, चलो भक्ति पथ पर मन सज्जनो तुम। मन के जो सज्जन है वो भक्ति पंथ पर आने चाहिए। भक्ति का मतलब क्या है? तो डिवोशन। तो डिवोशन क्यों, डिवोशन शब्द कैसे तैयार हुआ?
अंग्रेजी में टू वोट मतलब हम मतदान करते हैं तो अपना मत जो है उसको देते हैं, तो उसको वोट कहते हैं उसको। तो मेरा मत नहीं है मेरे पास, ऐसी जब स्थिति आती है, चलो ये भगवान है, इनके सामने आने के बाद मुझे मेरा मत नहीं है, वो कहेंगे ये मेरे गुरु हैं, तो उनके पास जाने के बाद मुझे मेरा मत नहीं है, तो मैंने क्या किया, मेरे वोट को डी वोट कर दिया। जैसे फ्यूज़ डिफ्यूज़ करते हैं वैसे वोट को डी वोट कर दिया। अब डी वोट कर लिया मतलब मैं डिवोटी बन गया, और मैं डिवोटी बन गया मतलब मैं भक्त बन गया। अब जैसे मैं भक्ति का अनुभव लेने लगा, विभक्ति मेरे पास नहीं आती, तो जो ब्रेकिंग न्यूज़ है वो मेरे पास नहीं आती, क्योंकि मैं भक्त हूँ। एक तो स्थान ऐसा होना चाहिए, पहले माँ का, फिर पिताजी का, फिर आचार्य गुरु का, और चौथा अतिथि का। सो मातृदेवो भव, पितृदेवो भव, ये जो कहते हैं हम, उसके पीछे वही कारण है, आचार्य देवो भव और अतिथि देवो भव। तो यहाँ पे समर्थ रामदास जी रिक्वेस्ट करते हैं कि अगर मन को शांति चाहिए तो किसी भी तरह किसी एक जगह पे जाके भक्त बनो। उस भक्त बनने के बाद आपको महसूस होगा कि अरे मन को शांति मिलती है। मन को अशांति क्यों मिलती है? मन में दुविधा है इसलिए। मराठी में लोग मुझे पूछते हैं, का उपाध्याय तुम्ही दमत नहीं? मतलब नहीं दमत। का नहीं दमत? दुमत नहीं, मेरे मन में दुमत नहीं है इसलिए मैं थकता नहीं हूँ। और यही वजह है आज जो प्रॉब्लम है, क्योंकि बार बार हमें पूरा मीडिया, पूरे फिल्म जो सीरियल चल रहे हैं, सब बकवास हमें पढ़ा रहे हैं बार बार। शाम को सात बजे से लेकर बकवास चला रहा है सब। फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का मतलब गलत निकाल के जो भी चल रहा है, एक शादी सीधी नहीं दिखाते सीरियल में, सास भी कभी बहू थी तक सब गड़बड़ चल रहा है। उसको वहाँ से निकालना है मन को, तो एक तो जगह चाहिए। तो वो जगह कौन सी है? तो वो जगह गुरु की रहेगी, वो जगह उस भगवान की रहेगी जहाँ पे आप जाके अपना मन शांत कर सकते हो। गेट पैसिफाइड मतलब अगर आपको ताकत है तो दोस्तों नमन कर लो या मनन कर लो। मनन का मतलब क्या है? मेडिटेशन करो। लेकिन मनन शब्द कैसे तैयार हुआ? मन न, मुझे मेरा मन नहीं है, ऐसी स्थिति, दैट इज कॉल्ड मन न। अगर वैसे नहीं कर पाए आप तो जाकर पाँव पड़ो और क्या करो, न मन कर दो। किसको नमन किया? वापस उसी चरणों में गया मैं, लेकिन मैंने क्या किया, न मन किया, मतलब वही स्थिति, मन नहीं है, वो भी नहीं हुआ। तो जैसे महाभारत में अर्जुन ने किया भगवान कृष्ण के पास, वैसे करो। क्या किया उसने? वह मन कर दिया, वॉमिट कर दिया, जो भी मन में है वो बोल दिया, विषाद व्यक्त किया, इसलिए उसका विकास हुआ। हम क्या कर रहे हैं? हम प्री कंसीव्ड नोशंस में जी रहे हैं दोस्त लोग। ऐसे मत जियो। Don't have a concrete opinion कि ये ऐसा ही है, ये ऐसा ही, ऐसे नहीं होता। बी फ्लेक्सिबल। हाथी हाथी की सूंड कैसे फ्लेक्सिबल रहती है, वैसे रहो। आंख छोटे करो, एनालिटिकल वे से देखो, और वो करने के लिए तुम्हारा मन एक जगह पे तो शांत होना ही है। और वो जगह कौन सी है? वो तुम्हारे गुरु की हो सकती है। और वो जो स्थिति है वो पाने का मार्ग यहाँ पे दूसरे श्लोक में कहा है कि चलो भक्ति पथ पर मन सज्जन हो तुम। कहाँ पे चलो? भक्ति करने लगो। किसी भी एक ही, अपने कर्म की भी भक्ति कर सकते हो। वर्क इज वर्शिप, उसमें भी मज़ा है। आप लोग मराठी जानते हो, उसमें मराठी पिक्चर में गाना है, ऐरणीच्या देवा तुला ठिणगी ठिणगी वाहू दे, अच्छा गाना है। मतलब क्या है, तो वो औरत कह रही है जो काम कर रही है उसी को भगवान मानती है। तो ये जो वर्क इज वर्शिप है, वहाँ भी अगर काम करना शुरू करो तो अपने आप भगवान की तरफ जाओगे आप। चलो मन सज्जन है ना तुम्हारा, तो फिर मन सज्जन है तो इस तरह से यात्रा करो। दूसरी लाइन ये कहती है कि तभी Shri हरि पा सकोगे तुम, उस भगवान का अनुभव तभी हो जाएगा जब खुद को भूल जाओगे। ये खुद को भूलना है, खुद को रिकॉग्नाइज करना है। सेल्फ रियलाइजेशन प्रोसेस भक्ति में ही होती है और कहीं नहीं होगी। किसी एक का भक्त बनो। मैं भी सभी मेरे जवान स्टूडेंट्स को, युवा स्टूडेंट्स को, दोस्तों को कहता हूँ कि भक्त बनो, कहीं पे तो भक्त बनो। एक जगह ये होनी चाहिए कि जहाँ पे तुम्हें तुम्हारा मत नहीं है, तभी वो स्थिति समझ जाओगे आप कि मुझे मेरा मत नहीं, भले माँ के पास रहेगा, माँ के पास रहेगी, पिताजी के पास रहेगी कि ये इन्होंने कहा बस बात खत्म हो गई, ऐसे होना चाहिए। ये समर्थ रामदास जी के जो स्टूडेंट्स थे, वो डिसाइपल्स थे, तो वो आपस में बात कर रहे थे, नीचे उतर रहे थे, सज्जनगढ़ करके जो पर्वत है उससे नीचे उतर रहे थे, तो आपस में बात कर रहे थे, चलो अच्छा हुआ आज हमारे गुरु ने हमें प्रभु रामचंद्र जी का दर्शन दिया। तो एक वहाँ पे किसान काम कर रहा, तो किसान ने सुना, तो किसान ने जाके पूछा उनसे कि क्या आपके गुरु मुझे राम जी का दर्शन कराएंगे? बोले क्यों नहीं, जाओ मिलो उनको। तो फिर ये जाके समर्थ रामदास जी से मिला किसान, और फिर कहा आपके स्टूडेंट्स की तरह मैं ध्यान धारणा तो नहीं कर सकता, मेरे मुझे काम बहुत है खेती में, लेकिन क्या मुझे प्रभु रामचंद्र दर्शन दे सकते हैं? तो बोलते हाँ दे सकते हैं, कैसे करना है? तो एक काम करो, जो मन में आए वो मत करो, जो मन कहता है कि ये करो वो मत करो, ऐसी साधना करो। किसान ने शुरुआत की, क्योंकि गुरु ने कहा है कि जो मन में आए वो मत करो। ये उल्टा ट्रांजेक्शन चल रहा है, मेरी मर्जी नहीं, मन में आए वो मत करो। तो उसने साधना शुरू की और एक दिन प्रभु रामचंद्र जी को दंडधारी उसके सामने प्रस्तुत हुए। तो जैसे ही रामचंद्र सामने आ गए किसान के, किसान ने पूछा आप कौन हो? तो उन्होंने कहा मैं रामचंद्र हूँ, जिसके लिए तुम साधना कर रहे हो वही मैं हूँ। तब किसान कहता है यहीं ठहरो, मैं आपको पहली बार मिल रहा हूँ, मैं मेरे गुरु को लेके आता हूँ। अगर मेरा गुरु कहता है तुम रामचंद्र तो ही तुम रामचंद्र, नहीं तो तुम रामचंद्र नहीं। ये जो गुरु का स्थान है, डिवोशन का स्थान है ना, वो पकड़ना है हमें। अगर वो पकड़ोगे ना तो देखो ऐसे ऐसे तरक्की होती जाएगी ज़िंदगी में, क्योंकि मन स्थिर है, फ्लेक्सिबल है। The mind is with empathy, empathy के साथ मन रहेगा तभी बात बनेगी। लोगों की सिंपैथी की आवश्यकता नहीं है जब मन में एम्पैथी आ जाएगी तो। और इतना बहुत तरीका आसान है ये। तभी Shri हरि पा सकोगे तुम।
सभी छोड़ो जो नापसंद लोकमत को। Democratic approach towards the human behaviour. लोगों को नापसंद है, लोग मतलब पब्लिक आ गए, पब्लिक आ गई मतलब बहुत संख्या आ गए। आते जाते गालियाँ आजकल सुनते हैं हम बच्चों के मुंह से, गलत गालियाँ भी सुनते हैं। टीवी पे वही दिखाते हैं, नेटफ्लिक्स में वही दिखाते हैं। नेटफ्लिक्स पे जाओ, कोई चैनल ऑन करो, सीरियल ऑन करो, कुछ शुरू, गालियाँ शुरू। क्या हवालदार लोग क्या बार बार गालियाँ देते क्या? लेकिन वो टीवी पे दिखाते हैं ऐसे, और बच्चे लोगों को भी ऐसा लगता है कि इस लैंग्वेज में कुछ है नहीं, दम नहीं है करके, लेकिन वो गलत है। लेकिन लोगों को पसंद नहीं है तो लोगों को पसंद नहीं है तो मत करो, ऐसे समर्थ रामदास जी कहते हैं। बिहेवियर साइंस है, क्या है? सभी छोड़ो जो नापसंद लोकमत को, करो वो सदा मान्य हो लोक मन को। लोगों के मन को जो मान्य है वो करने की कोशिश करो तो आप मिक्सअप हो जाओगे, नहीं तो आप मिक्सअप नहीं हो सकते लोगों के साथ में। ये दूसरे श्लोक में ये जो तरीका दिया है डिवोशन का, वो आज के युवा वर्ग में कम रहता है। भगवान के ऊपर भरोसा ज़्यादा कम है, भगवत गीता हो या अभी आप लोग यहीं कैंपस पे हो, कभी आपने सोचा है कि प्राध्यापक डॉक्टर विश्वनाथ कराड़ जी ने ये जो अठारह आश्रम तैयार किए हैं वहाँ पे, उसमें नाम क्या है, उसमें विश्वामित्र नाम का क्यों है, जमदग्नि क्यों है, वशिष्ठ क्यों है? कभी आपने सोचा कि ये मेरे हिंदुस्तान के ज्ञानी लोगों के नाम वहाँ पे लिखे हैं? कभी हमने पढ़ने की कोशिश की? क्या उन्होंने ह्यूमन रिसोर्स नहीं किया? विश्वामित्र ने ह्यूमन रिसोर्स नहीं किया? प्रभु रामचंद्र को जब बच्चे थे, स्टूडेंट थे, तभी ले गए अपने साथ में और सिखाया क्या करना है। वो त्राटिका जब सामने आ गई तो उसको मार दो कहा, जब शबरी सामने आ गई तो बोलो उसके साथ रहो। ये सब ट्रेनिंग है। भगवान कृष्ण को तैयार किया सांदीपनि ऋषि ने, क्या है? ट्रेनिंग है वो। तो ये हमें समझना चाहिए। और ये कभी समझ जाओगे जब तुम, तुम्हारा मत नहीं है, ऐसी एक जगह पकड़ो, मैं तुम्हें लिख के देता हूँ आज कि पूरी दुनिया से नॉलेज आपकी तरफ ट्रैवल करेगा। बिकॉज हम लोग हमारे मन में वैक्यूम ही नहीं तैयार करते। बाहर से चीज़ अंदर आने के लिए हमारे दिल में वैक्यूम तो होना चाहिए। हमारा मन और दिल और दिमाग सिर्फ भरा हुआ रहता है। दिल तो पागल है, <laughs> चलता रहता है, फिल्मों में भी चलता रहता है। दिल एक मंदिर से लेकर दिल तो पागल है, अच्छा जर्नी नहीं है ना। तो ये Mann Ke Shloka कहीं आप कहोगे नहीं समर्थ रामदास जी का है, ये धर्म के, धर्म से निगडित है, ये हमें, हमें क्या लेना देना है इस उम्र में। यही उम्र है जहाँ पे इस पर सोचना होगा आपको। बहुत अच्छा है, आप कल्पना नहीं करोगे इतना अच्छा ट्रेनिंग मिलेगा। जरूरी नहीं कि वो अंग्रेजी में दिया जा रहा है, वो मराठी में या संस्कृत में, समझने की कोशिश तो करो। राम का मतलब क्या है? प्रभु राम, र और म ये दो ही अक्षर है जो अक्षरों के ऊपर आते हैं। देखो साइंस है, र और म, जब रफार आता है, रफार, वो रफार ऊपर आता है, लाइन के ऊपर आता है। अनुस्वार जो है वो भी म है, वो ऊपर आ गया। तो अक्षर का मतलब मालूम है आपको? क्षर का मतलब नाश होना, अक्षर का मतलब जिसका नाश नहीं होता है वो अक्षर है। इसलिए हम बोलते हैं लिख के दो, मुंह से बात मत करो प्रॉमिस कि पंद्रह दिन के बाद मैं पैसे वापस करूंगा, लिख के दो। क्यों? अक्षर करो उसको, उसका नाश नहीं होगा। फिर उसके ऊपर आने वाले ये दो रम, रम के पेट में कौन तैयार होता है? राम तैयार होता है। अब आप कहोगे ये तो जस्ट शब्दों का खेल चल रहा है, शब्दों का खेल नहीं है। श्री कृष्ण के पिताजी का नाम क्या है? वसुदेव, करेक्ट? वसुदेव। कृष्ण को क्या कहा? वासुदेव, करेक्ट? जनक राजा था, उसकी लड़की को क्या कहा? जानकी का, करेक्ट? क्यों जानकी का? दशरथ ये राजा का नाम है, उसके बच्चे को क्या कहा? मतलब प्रभु रामचंद्र को क्या कहा? दाशरथी। ये क्या द का दा क्यों हो गया, व का वा क्यों हो गया, ज का जा क्यों हो गया? ये नेक्स्ट जनरेशन है। भाषा का इतना बढ़िया एग्जाम्पल है। और एक एग्जाम्पल बोलता हूँ मैं कि ये Mann Ke Shloka के माध्यम से हम दिल को तसल्ली देते वक्त मैं आपका जनरल नॉलेज भी बढ़ता रहूँगा। अनुस्वार का उच्चारण भी हम अलग अलग करते हैं भाषा में, साइंस है। जैसे हम कहते हैं कि संपत, ये शब्द संपत नाम का सरनेम रहता है ना, तो संपत, संपत में जो स के ऊपर अनुस्वार है वो कौन से डायलेक्ट से खत्म होता है? व्यंजन से, म से, संपत, करेक्ट। लेकिन तंदूरी में त के ऊपर वही अनुस्वार है, लेकिन वो कैसे खत्म होता है? न से खत्म होता है। घंटा, तो घंटा में न से खत्म होता है, करेक्ट। क्यों ऐसा क्यों होता है? तो अगला जो अक्षर है उसका अनुनासिक जो है वो लगता है पीछे, तो त थ द ध न, तो त के आगे द है, द का अनुनासिक न है, इसलिए त के अनुस्वार को न से खत्म किया जाएगा। प फ भ व म, तो प का अनुनासिक म है, इसलिए स के अनुस्वार को म से खत्म किया जाएगा। संपत। फैंटास्टिक लैंग्वेज, मराठी लो, हिंदी लो, संस्कृत लो, नहीं मिलेगा आपको। इसलिए ये सीखने की कोशिश करो, समझ रहे हो? लेकिन वो सीखने की पहली आवश्यकता इस श्लोक में कही है, वो है भक्त बनो, तभी बात बनेगी। जब तक आप भक्त नहीं बनोगे, देन प्यार करते हैं बच्चे लोग, घूमने जाते हैं, क्यों? क्या कहते हैं उसको? पटाया, <laughs> इसको पटाया, उसको पटाया, सिर्फ दिखावे पे जा रहे हैं, असलियत कहाँ देखते हैं? लड़की की असलियत है, लड़की की असलियत। प्रिय कर प्रेयसी नहीं बनना है हमें, ध्येय कर ध्येय से बनना है, फिर बात बनेगी। सच्चाई क्या है वो जानने की कोशिश करो। दिखता है अच्छा मालूम है, लेकिन बिहेवियर कैसा है वो कहाँ मालूम है। वो तीन साल तक घूमते रहते हैं और फिर तीन महीनों में डिवोर्स लेते हैं शादी के बाद, क्योंकि असलियत मालूम पड़ी। ये सब चीज़ें मैं क्यों बोल रहा हूँ, इस चीज़ों को अगर नहीं होना है ना, तो ये डिसीजन मेकिंग अथॉरिटी जो है ना वो भक्ति से ही बनती है और कोई नहीं। इसलिए डिवोशन की आवश्यकता है, और वो डिवोशन इस श्लोक में बिल्कुल दिया है। मनो सज्जनों तुम चलो करके विचार कीजिएगा। Recollection in tranquillity is creativity, याद रखो ये सेंटेंस।
रिकलेक्शन इन ट्रैंक्विलिटी, एकांत में जाके संजय सर, Sanjay Guruji, Sanjay Upadhyay जी क्या बोल रहे हैं उसको रिकलेक्ट करने की कोशिश करो। एक बाहर जाने के बाद रात को जब सोने जाओगे तभी याद करो कि अरे सुबह हमने क्या सुना वो Mann Ke Shloka में, क्या मेरा मन वैसा है, स्टेडी है, मेरा मन जो है वो दृढ़ चित्त है क्या? तो वो होने के लिए एक जगह ज़िंदगी में, वो कोई भी रहने दो, लेकिन एक जगह ऐसी चाहिए जहाँ पे तुम्हें तुम्हारा मत नहीं है, डिवोट करो। फिर ये डिवोशन में साइंस कैसे छिपा है ये आस्ते आस्ते अगले श्लोकों में मैं एक्सप्लेन करते जाऊंगा। अगर अच्छा लगा तो अगले एपिसोड में फिर मिलेंगे। फिलहाल ये जो श्लोक रहा उसके बारे में मैंने एक्सप्लेनेशन दिया आपके सामने। मैं यहीं रुकता हूँ और कोई सवाल आपके मन में तैयार हो गए तो वो आप पूछ लीजिएगा मुझको, ठीक है? धन्यवाद। पूछो। हाँ, यस।
तर माझा प्रश्न हा आहे की जे संन्यासी लोक आहेत, योगी लोक आहेत, त्यांनी भगवा कपडाच का घालतात वस्त्रधारण, ते दुसरं काय नाही घालू शकत?
आप अभी अभी मैंने ये पूछ रहा है कि सैफरन कलर ही क्यों पहनते हैं, दूसरा कलर क्यों नहीं। अभी अभी मेरे लेक्चर में मैंने वो कहा कि सैफरन कलर इसलिए है कि आप मन में विकृति नहीं आती उस कलर से। और ये शास्त्र तैयार हुआ है हमारे देश में, colour raises and their effects on human body, ऐसा टॉपिक है वो। और अमेरिका में भी उसको अभी इम्पोर्टेंट दिया है और हमारे यहाँ तो पहले से ही है। इसलिए मैंने कहा था कि शादी के वक्त जब धार्मिक विधि चल रहे हैं और लड़की बैठी है और लड़का भी बैठा है वहाँ पे, तो उस समय उन दोनों के मन में हनीमून का विचार नहीं आना चाहिए जब धार्मिक विधि चल रहे हैं, मतलब कुछ गलत बात विकृति नहीं आनी चाहिए। इसलिए वो हल्दी लगाते हैं, हल्दी का समारंभ होता है, हल्दी का पैसा भी मिलता है हल्दी लगाने का। लेकिन ये हल्दी क्यों है, पीला रंग क्यों है? तो खून का रंग लाल है, उसके ऊपर पीला रंग आया तो सैफरन कलर रेजेस बाहर निकलते हैं। और ये बहुत बड़ा आ, हमारे सारे गमो पदनिसा स्वरों को भी कलर्स है। इतना शास्त्र और किसी संस्कृति में नहीं है, ये सिर्फ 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 हमारे पास है। और इसलिए वो सैफरन कलर पहनते हैं। जिसके अभी ऐसे लोग हैं जो सैफरन कलर पहन के काले करतूत करते हैं, लेकिन वो तो हर जगह पे ऐसे होने वाला है, कहीं ना कहीं तो गड़बड़ होती है। लेकिन सैफरन कलर पहनने का मतलब ये मन में विकृति नहीं आती। वो कलर आपको कंपल्सन करता है कि मैं गलत ना बर्ताव करूं। लोगों का आपकी तरफ देखने का रवैया अलग हो जाता है कलर देखने के बाद, ठीक है? Yes, thank you. Next.
Uh, sir, uh, my question is, uh, does the God really exist?
Yes, the title given to the God, I will explain the other way round. इस मराठी में, हिंदी में देव कहते हैं उसको, so that you know Kunal, Dev, correct? Now Dev, what is Dev? The original word is Ved. What is Ved? Ved is the thing which is known. In Sanskrit there is a single, uh, the two-letter verb that is vid. उसका मतलब है to know. English में जो वर्ब है वो to know. तो वेद, जो the thing which is known is Ved.
The thing which is unknown it becomes, दोनों अक्षर अपनी जगह बदलते हैं और इट बिकम्स देव। लाइक वाक्य और काव्य, करेक्ट? वाक्य है तो वाक्य काव्य नहीं हो सकता, लेकिन अगर वाक्य काव्य है तो वो और क को जगह उल्टी करके उसको काव्य कहा गया। जैसे तप करोगे तो पत मिलती है, शय मतलब सोते रहोगे तो यश नहीं मिलता। ये ग्रामेटिकल गिमिक्स है सब, बहुत अच्छे हैं। तो भगवान उसी तरह से है कि पूरी बाढ़ आ गई और इतने सारे लोग मर गए, लेकिन उसमें से छः महीने का बच्चा बच गया। कैन यू, क्या आप बता सकते हो एनालिटिकल वे कि ये कैसे बचा वो? You cannot. फिर जब you cannot, there you need somebody. Have you seen a movie Cast Away? अंग्रेजी में नहीं है तो देखो यूट्यूब पे जाके, नेटफ्लिक्स पे जाओ, कास्ट अवे करके फिल्म है, बहुत बड़ी अच्छी है। उसमें वो जहाज़ टूटता है, वो हीरो एक निर्जन आइलैंड पे जाता है। तो वो जब रहता है उधर कोई नहीं है, मनुष्य ही नहीं है वहाँ पे, but he need somebody to interact with him. तो इसलिए जो जहाज के साथ में बहते बहते एक फुटबॉल आया है, तो उसके हाथ जब खून से ख़राब हो गए हैं तो वो हाथ निकालता है इस फुटबॉल के ऊपर, और फुटबॉल के जो हवा बनने की जगह है वहाँ से एक डंडी डाल के उसको वहाँ पे खड़ा करता है और पूरा टाइम उसके साथ बात करता है। That is God, generator, organiser, destroyer, उत्पत्ति स्थिति लय, that becomes G O D, that is God. लेकिन ये ज़रूरी नहीं कि इसी मूर्ति में गॉड है या यही जगह पे गॉड है, ऐसे नहीं हो सकता। ये हम लोगों ने तैयार किए। जैसे मुझे अगर कसरत करने का बहुत शौक है तो मेरा भगवान ऐसा चलेगा क्या पतला वाला? नहीं ना, मेरा आदर्श वो भी वैसे ही होगा ना, जय हनुमान बजरंग बली। अगर मुझे पैसे चाहिए, मैं लक्ष्मी का पुजारी हूँ, तो मैं लक्ष्मी का चित्र जो रहेगा उसमें उतने हाथों से कॉइन्स निकल रहे हैं, ऐसे ही चित्र निकालूंगा मैं। तो it's a concept of specialisation. मेरे मन में जो भगवान है उसका पिक्चर मैं निकालता हूँ, मेरे मन में जो आदर्श है। तो इसका मतलब है अगर इतने भगवान हमारे यहाँ पे हैं तो उसका मतलब क्या है कि आपके सेक्शन में जो भी भगवान है, अब जब भारत रत्न लता मंगेशकर जी जो इस एकेडमी के अध्यक्ष हैं, संगीत कला अकादमी की, वो जब कहते हैं कि सचिन तेंदुलकर क्रिकेट का भगवान है, मतलब क्या है? पाकिस्तान में सोलह साल की उम्र में बैटिंग करने गया,
वकार यूनुस ने
जो गेंद डाली बम्पर, जो सोलह साल के बच्चे के नाक पे लगी, बच्चा ही था तभी, और खून बहने लगा। अली ईरानी आए फिजियोथेरेपिस्ट, नवजोत सिद्धू उस नॉन स्ट्राइकिंग एंड पे खड़ा है। नवजोत सिद्धू क्या है तो ये तो गया, लेकिन सचिन तेंदुलकर कहता है नहीं मैं खेलूंगा। फिजियोथेरेपिस्ट बोलते चलो टेंट में वापस चलो, बोले नहीं मैं खेलूंगा, और वो बैंडेज लगा के वापस खड़ा रहता है, और अगली गेंद जो बुलेट की तरह जाती है
वकार के बाजू से।
चौके के लिए, correct? Is it human? At that moment the human behaving in such a way that it is God gifted.
करेक्ट? अभी ये वो शूटिंग होने के बाद मैं कहूँगा सचिन ने
वकार से क्या कहा,
<laughs> चौका मारने के बाद यहाँ पे देव आ जाता है। ये मालूम नहीं है ये ताकत कहाँ से आ गई, ये मालूम नहीं है जो स्टांस है ना, दैट इज गॉड। फिर तुम उसे अल्लाह कहो, यीशु कहो, श्री कृष्ण कहो, भगवान कहो, ये मालूम नहीं है। It is beyond my reception, it is beyond my ability to understand, that becomes a God.
और आइंस्टाइन भी यही कहता है।
It's a manifestation of pure intelligence. ये पूरा जो दुनिया है, it's a manifestation of पूरा प्योर इंटेलिजेंस है। और इसलिए हमारे सब जो अवतार हैं भगवान, वो बायोलॉजिकल ऑर्डर में, so you can look at them as a science also, not from the religious point of view. पहला कौन है दशावतारों में? मत्स्य, करेक्ट। तो पूरी दुनिया ढूंढ रही है मंगल पे पानी है क्या, करेक्ट। तो पहला मत्स्य है पानी वाला, फिर भाई कूर्म, मतलब फिफ्टी फिफ्टी, जमीन पे भी है और पानी में भी है। फिर तीसरा वराह, दैट इज पिग, दोनों मिक्सचर, पानी और जमीन का मिक्सचर, फिर वराह आ गया। फिर आ गया नारसिंह, मतलब जो जमीन पे है लेकिन जंगल में है और बाहर भी है, करेक्ट। और फिर आ गया वामन, दैट इज लिलीपुट, पहला ह्यूमन बीइंग छोटा वाला। फिर आ गया परशुराम, पूरी शरीर की वृद्धि हो चुकी है लेकिन शस्त्र लेके काम कर रहा है। फिर आ गया आदर्श राम, परशुराम के बाद। फिर राम का आदर्श वो सत्य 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 करके जीता रहा, लेकिन बुरे लोगों को अच्छे करने की प्रक्रिया चलती रही। लेकिन उसके बाद आ गया भगवान श्री कृष्ण। तो राम कर्तृत्व सिद्ध करने की ताकत रखता है लेकिन निर्णय लेने का अधिकार नहीं है राम को। लेकिन कृष्ण के पास दोनों है, इसलिए ये मर्यादा पुरुषोत्तम है तो वो सिर्फ पुरुषोत्तम है। वहाँ से युद्ध के बाद इतने लोग मारे जाने के बाद बुद्धि दंग रह गई, सुन्न हो गई। फिर कौन अवतार आया? बुद्धा अवतार आ गया। वो शांति का प्रस्ताव लेके आया कि अरे इतने लोग मारे गए, ह्यूमन स्पेसीज जो इस पृथ्वी को महत्व देते हैं, जिनकी वजह से पृथ्वी पृथ्वी कहलाती है, अगर हम नहीं है मनुष्य तो क्या है पृथ्वी का? कुछ नहीं है, करेक्ट। तो ये देव की संकल्पना उस समय तैयार होती है जब मनुष्य के आकलन के पेरिफेरल में वो घटना नहीं बैठती, तो कहते हैं भगवान का काम है। समझ गए देव का मतलब क्या है? करेक्ट। चलो और कोई?
गुरुजी, रामायण झालं की महाभारत आधी?
जिनको मराठी नहीं आती उनके लिए रामायण पहले हुआ महाभारत पहले हुआ, उसका जवाब है फोन अ फ्रेंड नहीं ना, <laughs> करोड़पति में रामायण पहले हुआ। अभी कोई है, क्यों रामायण पहले हुआ, उसको कुछ प्रूफ है क्या आपके पास? तो प्रूफ में एक तो कृष्ण का अवतार महाभारत में है और कृष्ण राम के बाद का अवतार है, करेक्ट। राम हुआ त्रेता युग में और कृष्ण हुआ द्वापर युग में। हम लोग जी रहे हैं कली युग में। चार युग हैं, पहला सत्य युग, फिर त्रेता युग, फिर द्वापर युग और फिर कली युग। ये एक उसका प्रूफ है, राम के बाद कृष्ण आता है करके। दूसरा प्रूफ यह है आपने भगवत गीता जब भगवान कृष्ण कह रहे हैं तो वो जो रथ है, उस रथ के ऊपर एक झंडा है, देखा है? और झंडे पे कौन है मालूम है? हनुमान जी है। तो हनुमान कहाँ का व्यक्ति रेखा है? रामायण की व्यक्ति रेखा है। वो महाभारत के रथ के ऊपर झंडे पे अगर उसकी प्रतिमा है, इसका मतलब रामायण पहले हुआ, दूसरा प्रूफ। और वो वहाँ क्या कर रहा है रामायण? तो वो चिरंजीव है हनुमान, चिरंजीव है इसलिए वो जिंदा है आज भी। और वहाँ पे क्या कर रहा है? तो वो अर्जुन को मदद कर रहा है। उसमें वो क्यों मदद कर रहा है? तो वहाँ पे जब अर्जुन श्री कृष्ण किना समुद्र किनारे गए तो अर्जुन हंस पड़ा। तो कृष्ण ने पूछा क्यों हंस रहे हो? बोलते प्रभु रामचंद्र जी को तीरों के माध्यम से पुल बनाना नहीं आता था, ब्रिज बनाने का, इसलिए उन्होंने बंदरों की मदद की और पुल बनाया। तब कृष्ण हंस पड़ा। कृष्ण को मालूम हुआ अर्जुन को गर्व हो चुका है, तो उसने कहा कि चलो पूछते हैं, एक है अभी भी जिंदा उस समय का वानर, दैट इज़ हनुमान। तो हनुमान जी को बुलाया। तो हनुमान जी ने देखने के बाद कृष्ण ने कहा देखो इस साइज़ का एक एक वानर था, करेक्ट? तो वो जाने के लिए तो पत्थर के ही पुल ब्रिज रह रहा है ना, तीरों का नहीं चलेगा। तो नहीं मैं करता हूँ। अर्जुन ने तीर चलाए और ब्रिज तैयार किया। हनुमान ने जैसे ही पाँव डाला टूट गया। उसमें अर्जुन का गर्वहरण हो गया। अर्जुन जो गुस्सा और गर्व आया था वो निकल गया। क्यों? हनुमान की वजह से। लेकिन अभी हनुमान को गर्व हुआ कि अर्जुन को हराया करके। फिर श्री कृष्ण ने कहा फिर एक बार तैयार करो, अर्जुन से कहा। तो अर्जुन ने फिर एक बार पुल तैयार किया, ब्रिज, और फिर उसके नीचे सुदर्शन चक्र रखा। फिर हनुमान जी ने कई उस पर कूदे उस पर, लेकिन वो पुल टूटा नहीं। तब हनुमान ने अर्जुन से कहा कि जब भी ज़रूरत हो मुझे बुला लेना, मैं तुम्हारी मदद के लिए आऊँगा। और महाभारत युद्ध के पहले हनुमान जी को बुलाया गया और हनुमान रथ के ऊपर बैठ के कौरवों की जो सेना थी उनको डरा रहा था आवाज़ निकाल के। उसको बोलते हैं भुभुत्कार बोलते हैं वो, जो बंदर आवाज़ ऐसे कहते हैं ना, आप बॉम्बे जाते हो ना पुणे से मुंबई, तो कहीं देखा है घाट में? हाँ, जाके थोड़ा मस्करी करके देखो, ऐसे कहते हो, अरे वो डर लगता है। तो हनुमान जी पूरे कौरवों की सेना को डरा रहे थे। ये और ऐसे कई प्रूफ है, जाम्बुवन का प्रूफ है, लेकिन वो फिर कभी बताऊंगा। लेकिन तुम्हारे सवाल का जवाब यह है, और वो रामायण पहले, बाद में महाभारत। ठीक है, धन्यवाद।